प्रतिवावन लड़की के बारे में जिसका नाम है सानवी पवन श्रीवास्तव सानवी की उम्र सिर्फ पांच बर्ष है जो की कोरिया चित्तिजगर में रहती है पांच साल की सानवी काफी टैलेंटेड है सानवी बच्पन प्ले स्कूल में यूक एजी की स्टूडेंट है महच पांच बर्ष की उम्र जिसमें की बच्चें सिर्फ खिलोनों के अपना समय बिताते हैं उस बच्पन की उम्र में सानवी अपनी प्रतिवा को निकारने में लगी हुई है साथी साथ अपनी कला के रंग भी बिखेर रही है सानवी खिलोनों के अलावा भी और भी शोक रखती है आईए जानते हैं क्या है वह सानवी बच्पन से ही प्रतिवाहों में बाग लेने की शोकीन रही है और यह सफर आरम हुआ जबकि वह सिर्फ एक वर्ष की थी यह नणी कलाकार चित्रकला गायन नत्थ कहानी फैंसी ट्रेस कॉंपिटिशन का शोक रखती है यह तीन बार फैंसी ट्रेस कॉंपिटिशन में विनर भी रह चुकी है और उन्हें कई सर्टिफिकेट भी मिले है परन्तों आप यह सोच रहे होंगे कि इतनी नगनी सी लड़की पैंटिंग में कैसे रूची रख सकती है सानवे की माता श्रीमती सुष्मा श्रीवास्तोव जी भी पैंटिंग का शोक रखती है और वस्वयम भी पैंटिंग बनाती है ठीक इसी प्रकार सानवे भी अपनी माता के साथ पैंटिंग सीखने लगी क्योंकि कहते हैं ना बच्चे की पहली गुरु तो माही होती है और बच्चा घर के जिस माहौल में रहता है वही सीखता है सानवी ने 2019 में स्वदेश भारत संसान आयोध्या उत्तरपदेश द्वारा बाल कला का चित्रकला प्रतिवकिता में भी अपनी कला का रंग निखे रहा है पात साल के इस सफर में उन्हें पैरेंट्स और टीचर का पूरा-पूरा सपोर्ट मिला है पड़ाई के साथ साथ इन छेत्रों में रूची भी काफी मात्रपून्द होती है साथ ही साथ सानवी अपने हर जन्म दिन पर ठिक पोधा लगाती है इतनी काम उम्र में इतनी बड़ी सोच के जच्विकों हम सलाम करते हैं क्योंकि आज जहां बड़ों-बड़ों को इसके लिए जागरत किया जा रहा है वही सानवी के परिवार के द्वारा किया जा रहा है या प्रक्षा रोपन का कार अतिम सराह ही है जिससे की ओरों को भी फ्रेंड ना मिलेगी क्योंकि हर्याली ही तो हमारा जीवन है ब्लॉक्स्ट्रो मैप्टिंग की तरफ से सानवी के उच्वन भविश्य की पहर सारी शुब काम ना है